हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Adhiraj Classes के यूट्यूब चैनल पर। और गाइस, जो भी बच्चे KVS interview की प्रिपरेशन कर रहे हैं उन्हें पता है इस बार Demo Teaching की क्या वेटेज है। तो आज की वीडियो में बच्चों हम बात करने वाले हैं तीन ऐसी जरूरी बातें जो आपको अपनी Demo Teaching में ध्यान रखनी है, चाहे वो आपका लैंग्वेज का डेमो है, मैथ्स है या फिर ईवीएस। तो कौन सी ऐसी तीन इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो आपको Demo Teaching में फॉलो करनी है, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, मैंने बहुत सारे बच्चों के लाइव डेमोज लिए थे, तो अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूं कि बच्चे जो मिस्टेक करते हैं। देखो, आपने बच्चों को अपना टॉपिक इंट्रोड्यूस किया, उसके बाद हमारा काम क्या होता है, हमें अपने टॉपिक को अनाउंस करना होता है और उसके साथ-साथ हम अपना टॉपिक बोर्ड पर भी लिखते हैं कि हमारा आज का टॉपिक ये रहने वाला है। तो जब भी आप अपने टॉपिक को अनाउंस करें, so announce the topic little louder. आप जिस किसी भी स्पीड से पढ़ा रहे हैं या जो भी आपका वॉइस का थ्रो है, अपने टॉपिक को अनाउंस करते समय आपका वॉइस का थ्रो थोड़ा सा ज्यादा रहना चाहिए। देखो, होता क्या है ना, कई बार जो इंटरव्यूअर होते हैं वो कुछ ना कुछ लिखने में बिजी रहते हैं और वो हमारी तरफ देखते भी नहीं हैं। तो जब आप अपने टॉपिक को थोड़ा सा लाउडली अनाउंस करेंगे तो एक तो आपको उनका अटेंशन मिलेगा और दूसरी चीज, कहीं ना कहीं एक हमारी ये Teaching स्किल भी है कि हम अपने टॉपिक को इस तरह से अनाउंस करें ताकि क्लास में हर बच्चा जो भी बैठा है उसे यह पता लग जाए कि आज का टॉपिक क्या है। फॉर एग्जाम्पल, जो भी आपका इंट्रोडक्शन में लास्ट का जो प्रॉब्लमेटिक क्वेश्चन है, बच्चों ने उसका आंसर मान लीजिए दे दिया, आपका मान लीजिए टॉपिक ट्रांसपोर्टेशन है, तो आप क्या कहेंगे, yes today we are going to discuss the topic transportation. तो सिंपल सी बात है, टॉपिक को थोड़ा सा आपको लाउडली अनाउंस करना है, ठीक है जी। ये हो गई आपकी पहली बात। दूसरी बात देखिए, दूसरा पॉइंट है, आप जो करने वाले हैं वो है आपकी Demo Teaching। उसमें ये आपका बोर्ड है और ये हो गया आपका बोर्ड एरिया। तो अधिकतर मैंने ऑब्जर्व किया है कि बच्चे एक ही जगह पर खड़े रहकर बहुत देर तक पढ़ाते हैं। जनरली जो क्लासरूम होते हैं उसमें रोज बनी होती हैं, तो teacher जो होते हैं क्लास में जाते हैं, रोज में चले जाते हैं, लेकिन यहां पर आप प्रेजेंट कर रहे हैं तो एटलीस्ट आप ये जो आपका बोर्ड एरिया है इसको यूज जरूर कीजिए। इसके दो फायदे हैं। सबसे पहला फायदा, एक तो आप कॉन्फिडेंट लगेंगे। क्या लगेंगे? आप कॉन्फिडेंट लगेंगे। और दूसरी बात, जब आप एक्टिव रहेंगे तो कई बार देखा है मैंने बच्चे डायलॉग्स भूल जाते हैं, कई बार बहुत ज्यादा स्ट्रेस लेते हैं, उनके जो पैर होते हैं वो भी शिवर करने लगते हैं। तो जब आप वॉक करते रहेंगे, एक्टिव रहेंगे, तो ये प्रॉब्लम आपके साथ नहीं होगी। हाँ, एक चीज और मैं यहां पे ऐड ऑन करना चाहूंगा, अगर क्लासरूम में आपको कोई भी ऐसा ऑब्जेक्ट मिलता है जो आपके टॉपिक से रिलेटेड है तो उसे मेंशन करना मत भूलना। तो यहां पर मैं कह सकता हूं कि आप कंप्लीट स्टेज ना यूज करके पूरे क्लासरूम को अगर यूज कर लेंगे तो बहुत ही अच्छा होगा। ठीक है, तो सेकंड पॉइंट है मेरा use complete stage. Next point, तीसरा बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, try to add melody in your demo teaching. अब ये मेलोडी आती कैसे है? ये आती है आपकी राइम से। ध्यान देना इस बात पे। देखिए, अधिकतर मैंने Demo Teaching में क्या देखा है, बच्चे क्वेश्चन से शुरू कर रहे हैं। कोई बात नहीं, आप क्वेश्चन से शुरू कीजिए, एंड क्या कर रहे हैं वो भी क्वेश्चन पे कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं अगर आप Demo Teaching को इंटरेस्टिंग बनाना चाहते हो तो आपको उसमें मेलोडी, कुछ सॉन्ग्स, कुछ राइम्स ऐड करो। आप उसे किसी भी रूप में ऐड कर सकते हैं, चाहे आप अपने इंट्रोडक्शन में ऐड कर लो, चाहे जो भी आप टॉपिक पढ़ा रहे हैं उसको कहीं बीच में ऐड कर लो। देखो, हमारे जो कान होते हैं, जो ईयर्स हैं, उसे सॉन्ग सुनना पसंद है, उसे वॉइस मॉड्यूलेशन पसंद है, तो कहीं ना कहीं किसी भी रूप में आप राइम्स को जरूर ऐड करना अपनी Demo Teaching में, चाहे आप अच्छा गाते हैं या नहीं गाते हैं, मेरे कहने से राइम्स को जरूर ऐड करना। इवन मैथ्स में भी अगर हम चाहें तो राइम्स को ऐड कर सकते हैं। तो बच्चों, ये बहुत ही तीन कॉमन पॉइंट्स हैं जो आप अगर अपनी Demo Teaching में फॉलो करते हैं तो ये मेरी गारंटी है कि आपके मार्क्स अच्छे ही रहेंगे। और मैंने आपसे कहा था, जो भी आप Demo Teaching कर रहे हैं उसकी एक खुद वीडियो रिकॉर्ड कीजिए और उसको देखिए कि कहां पर आपकी गलतियां हो रही हैं, कहां पर आपके एक्सप्रेशन आपको खुद अच्छे नहीं लगे, किसी भी बात को आप और कैसे कह सकते थे। तो खुद की प्रेजेंटेशन को इंप्रूव करने का ये एक बेहतर तरीका होता है। खुद की एक छोटी सी वीडियो बनाइए, उसे देखिए, अगर सब कुछ अच्छा है तो ठीक है, अगर आपको लगता है कि यहां पर ऐसा कर सकता था मैं, तो उसको दोबारा प्रैक्टिस कीजिए। ठीक है गाइज, अगर आपका फिर भी कोई डाउट है तो आप मुझे इस व्हाट्सएप नंबर पे पूछ सकते हैं या फिर कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछिए, मैं जरूर रिप्लाई दूंगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Thank you so much guys.